परिचय पिंकी, चलो हम वापस चले, मुझे पढ़ाई करनी है थोड़ा टहरो, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ क्या? थोड़ा उची स्वर में कुछ बोलो पिंकी अरे ये क्या? इसको तो प्रध्वनी कहते है प्रध्वनी, ये तो बड़ा दिल्चस्प है हाँ, क्या तुम इस विशे में अधिक जानना चाहती हो? हाँ, हाँ, बताओ न चलो, मैं तुम्हें ध्वनी के संबन में सब कुछ बताती हूँ उद्दिश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे ध्वनी की उद्पत्ति को समझना ध्वनी के प्रसार को समझना ध्वनी तरंगों के लक्षणों को बताना ध्वनी तरंगों के परावर्तन को समझना प्रदी ध्वनी और अनुगूंज को परिभाशित करना सोनार को परिभाशित करना एवं मानव कान की संदचना की व्याख्या करना ध्वनी की उत्पत्ती बच्चों, हम जानते हैं कि ध्वनी वैसा सम्वेदन अथ्वा अनुभूती है जिसे हम सुनते हैं कमपन करने वाली वस्तु से ध्वनी उत्पन्न होती है जब कोई वस्तु अथ्वा पदार्थ गती करता है तो कमपन होता है कमपन का अर्थ है किसी वस्तु अथ्वा पदार्थ का तेज गती से आगे पीछे होना आईए कुछ उधारणों के माध्यम से जानते हैं कि नियत ध्वनिया कैसे उत्पन्न होती है मानव ध्वनी किसी व्यक्ति की आवाज अथ्वा ध्वनी उसके स्वर रज्जुओं में कमपन के कारण उत्पन होती है पशू ध्वनी जब पक्षी अपने पंक फड़ फड़ाते हैं तो ध्वनी उत्पन होती है मदु मख्यां जब उड़ती हैं तो भन-भन की ध्वनी उत्पन होती है। ध्वनी के लिए कुछ वाद्देयंत्रों पर किसी वस्तु से क्रमिक चोट करनी परती है तो कुछ वाद्देयंत्र तथा बीन अथवा वाइलिन में एक या इससे अधिकतार खीचने से कमपन उत्पन होता है और इस कारण स्वर लहरी फूटती है। ध्वनी का प्रसारण। जब वक्ता के भाशन द्वारा ध्वनी उत्पन होती है अथवा जब किसी वस्तु में कमपन होता है तो ये माध्यम के कड़ों को कमपन के इर्द गिर्द व्यवस्थित करता है। ये कड़ कमपन करने वाली वस्तु से सुरोता के कान तक संवहन नहीं करते। माध्यम का कोई कड़ जब कमपन करती वस्तु के संपर्क में आता है तो पहले वो अपने संतुलन की स्थिती से विस्थापित होता है। तब ये अपने निकट वर्ती कड़ों पर बल आरोपित करते हैं और वो अपनी स्थिर अवस्था से विस्थापित हो जाते हैं। अपने निकट वर्ती कड़ को विस्थापित करने के बाद पहला कड़ अपनी पूर्विस्थिती में लोट जाता है। ध्वनी के सुरोधा के काणों तक पहुंचने तक माध्यम में यह प्रकोरिया सतत चलती रहती है। किसी माध्यम में ध्वनी के प्रसारण के समय माध्यम के कण स्वयम आगे नहीं बढ़ते, किन्तु उत्तेजना को आगे इस्थानांतरित करते हैं। इस प्रकार ध्वनी तरंगे किसी माध्यम में कणों की गती हैं एवं इन्हें यांत्रिक तरंगे कहा जाता है. ध्वनी का प्रसारण क्या तुम मुझे ध्वनी के सबसे सामान माध्यम के बारे में बता सकती हो? वायू वो सामाने माध्यम है जिसके द्वारा ध्वानी तरंगें संचरण करती है जब कंपन करती कोई वस्तू आगे बढ़ती है तो यह अपने सामने की हवा को धक्का देती है और संकुछित करती है जिससे उच्च दबाव का एक क्षित्र बनता है यह क्षित्र संपीडन यानी सी कहलाता है और जब कंपन करती वस्तू पीछे की तरफ बढ़ती है तो यह निम्न दाप का क्षित्र निर्मित करती है जो विसरन आर कहलाता है संपीडन उच्च वायुदाव वाले क्षित्र हैं जबकि विसरण निम्न वायुदाव वाले क्षित्र होते हैं इस चित्र को देखो यह संसवरण दुई भुज द्वारा निर्मित ध्वानी तरंगों को दर्शा रहा है एवं वायु के माध्यम में ट्यूब में प्रसारित हो रहा है यह संपीडन वाले क्षित्र हैं और यह विसरण वाले क्षित्र हैं ध्वनी प्रसरण के लिए माध्यम आवशक है इस प्रकार कणों में कमपन द्वारा ध्वनी उत्पन होती है इसके संचरण के लिए माध्यम की आवशक्ता होती है यथा वायू, द्रव, अथफा, ठोस परंतु हम ये कैसे सिद्ध कर सकते हैं कि ध्वनी संचरण के लिए माध्यम की आवशक्ता होती है आईए देखें इस आकरिती को देखिए यहां एक विद्युत घंटी एक वायू रोधी शीशे के मर्तबान में रखी है जो एक वैक्यूम पंप से जुड़ी है जैसी ही विद्युत घंटी का परिपत पूर्ण होता है ध्वनी सुनाई पड़ती है अब यदि हम धीरे धीरे वैक्यूम पंप की सहता से मर्तबान से वायू बाहर निकालते हैं ध्वनी की तीवरता घटने लगती है और अंतता जब मर्तबान से पूरी वायू निकाल ली जाती है तब ध्वनी भी सुनाई नहीं पड़ती हमने घड़ियाल पर लगतार परते हदोडे की चूट देखी होगी इससे यह इसपष्ट रूप से सिद्ध होता है कि ध्वनी को संचरण के लिए माध्यम की आविशक्ता होती है ध्वनी तरंगे अनू तैधर्रे तरंगे हैं वैसी तरंग जिसमें माध्यम के कर्ण उसी दिशा में आगे पीछे कमपन करते हैं जिस दिशा में तरंग का संचरण हो रहा है तो उसे अनू दैधर्ध तरंग कहते हैं तीन माध्यमों ठोस, द्रव एवं गैस में अनू दैधर्ध तरंगें उत्पन की जा सकती हैं ध्वानी तरंगें अनुदेर्ध होती हैं, क्योंकि कणों के कमपन की दिशा तरंगों की दिशा के समानतर होती है। उधारण के लिए जब वायलिन के तार को छेड़ा जाता है, तो वायों में एक तरंग उत्पन होती है। संचरण की दिशा के लंबवद अपनी-अपनी मध्य स्थितियों में गतिविधी करते हैं। ध्वनी तरंगों के लक्षण ध्वनी स्रोध जितनी तीवर गती से इस्पंदित होगी आवृत्टी उतनी अधिक होगी। उच्य आवृत्य को उच्य स्वर के रूप में व्याख्यायित किया जाता है। उधारण के लिए जब तुम उच्च स्वर में गाते हो तो तुम अपने स्वर रज्जूओं को तीवर गती से इस्पंदन के लिए बाध्धे करते हो. इस प्रकार उच्च स्वर वाली ध्वनी कार्थ है प्रती इकाई समय में किसी निश्चित बिंदू पर संपीडन एवं विष्रण की अधिक संख्या. भिन भिन आकार वाली वस्तूओं एवं परिस्थितियों में विभिन आवरित्यों पर कमपन से अलग अलग स्वर ध्वनिया उत्पन होती हैं. यहां सामाने तोर पर एक ग्रीक अक्षर निउ द्वारा दर्चाई जाती है. इसकी ऐसी काई हर है. हम जानते हैं कि संपीडन वाले क्षित्रों में कणों की संक्या ज्यादा होती है और इन्हें वक्र की उपरी सतह द्वारा दर्चाया जाता है. वक्र की चोटी अधिक्तम संपीडन क्षित्र का प्रतिनिधित्व करती है. इस प्रकार संपीडन क्षित्र में घनत्व और तबाव दोनों अधिक होते हैं। विसरण निम्नदाब क्षित्र होता है, जहां कन बिकरे होते हैं, और इन्हें घाटी द्वारा दर्शाया जाता है। अर्थात वक्र के निचले हिस्से द्वारा, तरंगों के उंचाई वाले क्षित्र को शिखर और निचले क्षित्र को गर सभानता तरंग दैर्थ को एक ग्रीक अक्षर लेंड़ा दौरा दर्शाया जाता है, इसकी SI1 मीटर यानि M है। ध्वनी तरंगों के लक्षण दो क्रमा गत संपीडन अथवा विसरण द्वारा एक निश्चित बिंदू तक पहुँचने में लगे समय को तरंग अवधी अथवा परिक्रमण काल कहा जाता है, इसे एक प्रतीक चिन्न टी द्वारा दर्शाया जाता है। इसकी SI1 सेकिंड यानि S है। आवरिती एवं समय का संबंध निम्न है। V बराबर एक बटे टी। किसी तरंग संगेत की क्षमता अथवा शक्ती को उसका आयाम कहते हैं। अथवा कह सकते हैं कि ग्राफ पर तरंग की उचाई ही उसका आयाम है। मुलता ध्वनी की प्रबलता अथवा कोमलता उसके आयाम द्वारा ही निर्धारित होती है। ध्वनी तरंग के आयाम उस बल पर निर्भर हैं जो किसी वस्तु में कमपन के लिए लगाय जाते हैं। गती ध्वनी की गती को उस तूरी द्वारा परिभाषित किया जाता है जो तरंग के किसी बिंदु पर प्रती इकाई समय में सम्पीडन अथवा विसरन द्वारा तै की जाती है। हम चालते हैं गती V बराबर दूरी बटे समय जोकी λेम्डा बटे T के बराबर है। यहां लेम्डा ध्वनी तरंग का तरंग देर्ध है। यहां एक समय अवधी T में ध्वनी तरंग द्वारा तै की गई दूरी है। V बराबर लेम्डा V, कोश्ठक में Q, 1 बटा T बराबर V, या V बराबर लेम्डा V, इस प्रकार न्यू बराबर लेम्डा गुणा V है, अर्थात गती बराबर तरंदेर्थ गुणा आफरिती. विभिन माध्यमों में ध्वनी की चाल ध्वनी की गती उस पदार्थ पर निर्भर करती है, जिसके माध्यम से यह गुजरती है. ध्वनी की गती द्रव अत्वा गैस की तुल्ना में ठोस पदार्थ में अधिक होती है, क्योंकि गैस अत्वा द्रव की तुल्ना में ठोस पदार्थ में अडू एक दूसरे के अधिक निकट होते हैं. इस तालिका की मदद से आप पता लगा सकते हैं कि 25 डिग्री सेल्सियस पर विभिन माध्यमों में ध्वनी की क्या गदी होती है ध्वनी का परावर्तन प्रकाश की तरहा ध्वनी भी किसी ठोस अथ्वा द्रफ की सतह पर परावर्तित होती है ध्वनी के परावर्तन एवं प्रकाश के परावर्तन के नियम एक समान होते हैं आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है आपतित परावर्तित एवं सामाने तरंगें एक ही सतह पर होती है ध्वनी तरंगें बड़े, कठोर, चिकने, क्षेतिज सथों एवं सथों से बहुत दूर यथा दीवारों, भवनों एवं चट्टानों पर भी परवर्तित हो सकती हैं इस प्रकार की सथों से ध्वनियों का जो परवर्तन होता है प्रति ध्वनी उसी से उत्पन होती है हमारे मस्तिश्क में ध्वनी की सम्वेदना 0.1S तक रहती है विशिष्ट प्रति ध्वनी को सुनने के लिए वास्तविक ध्वनी एवं परावर्ति ध्वनी के मध्धे समय का अंतराल कम से कम 0.1S होना चाहिए यदि हम धिये गए तापमान 22 डिग्री सेल्सियस पर वायू में ध्वनी की गती को 344M2S रखते हैं तो ध्वनी को अवरोध तक पहुँचने और वहां से परावर्तित होकर श्रोता के कान तक आने में 0.1S का समय लगेगा अताहा अपने प्रस्थान बिंदू से लेकर परावर्तन सतह एवं परावर्तन सतह से पुना प्रस्थान बिंदू तक लोटने में ध्वनी द्वारा तै की गई खुल दूरी को कम से कम 344M2S इंटू 0.1S बराबर 34.4M होना चाहिए इस प्रकार विश्रिष्ट प्रतिधोनियों को सुनने के लिए 22 रोज से अवरोधक की नियूनतम दूरी अवश्य ही इसकी आधी अर्थात 17.2M होनी चाहिए वायू के तापान में परिवर्तन के साथ यह दूरी भी बदलती है क्रमशा अत्वा एक अधिक परवर्तनों के कारण प्रतिधोनी एक से अधिक बार भी सुनी जा सकती है गूँज दूर्दा पूर्वक बार-बार ध्वनी परवर्तन के परिणाम सरू जो ध्वनी उत्पन होती है उसे गूँज कहा जाता है गूँज तब अनभव होती है जब परवर्तित ध्वनी तरंगे आपके कानों तक 0.1 से भी कम समय में पहुँच जाती है उधारण के लिए एक बड़े कक्ष में जो ध्वनी उत्पन होगी वह देर तक बार-बार दीवारों से परवर्तित होगी जब तक कि उसकी त्वरा घटते-घटते इतनी कम हो जाएगी कि सुनी नहीं जा सके आईए अब एक समस्या का हल करते हैं एक व्यक्ति एक चट्टान के पास चिलाता है एवं पाज सकंड के बाद प्रतिध्वनी सुनता है उस व्यक्ति से चट्टान की दूरी क्या है? यदि ध्वनी की गती V बराबर 300M S की पावर माइनस एक ध्वनी की दी गई गती V बराबर 300M S की पावर माइनस वन है प्रतिध्वनी सुनाई देने में लगा समय T बराबर 5 सेकंड ध्वनी द्वारा तै की गई दूरी बराबर V गुणा T अर्थात 300M S की पावर माइनस वन गुणा 5S बराबर 1500M 5 सेकंड में ध्वनी को व्यक्ति और चट्टान के बीच की दूरी दो बार तै करनी पड़ेगी अतहा व्यक्ति एवं चट्टान के बीच की दूरी होगी 1500M बटे दो बराबर 750 मीटर श्रावन सीमा आसतन व्यक्ति की सामाने श्रावन सीमा निम्रतम 20Hz एवं उच्चतम 20,000Hz के बीच होती है पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों और कुछ पशूं जैसे कुट्टा 25,000Hz तक की दूरी सुन सकते हैं मनुष्यकी श्रावन सीमा उम्र बढ़ने के साथ घटने लगती है जब व्यक्ति बुड़ा हो जाता है तो उच्च आवरिती की धोनी सुनने की ख्षमता खो देता है 20Hz से कम आवरिती वाली धोनिया अनुश्रव्य धोनी कहलाती है कुछ जानवर यथा वेल एवं हाथी अनुश्रव्य धोनिया निकाल सकते हैं 20Hz से उच्च आवरिती वाली धोनिया को पराश्रव्य धोनी कहते हैं कुछ पराश्रव्य धोनियों को सुन सकते हैं इसलिए श्वान प्रशिक्षक अपने कुछ बलाने के लिए पराश्रव्य धोनी वाली सीटी का उप्योग कर सकता है पराश्रव धोनी तरंगे चमगादरों के लिए अति आवशक हैं, क्योंकि वो दुनिया को देखने के लिए इसी पराश्रव धोनी तरंगों पर निर्भर हैं पराश्रव धोनी के अनुप्रयोग पराश्रव धोनियों का उप्योग उद्योगों एवं चिकिस्सा के क्षित्र में किया जाता है। पराश्रव धोनिया अवरोधकों की उपस्थिती में भी अपने निर्दिष्ट पत पर गमन कर सकती हैं। महिलाओं की पेट की जाँच के लिए चुके सक हस्त चालित ट्रांस ड्यूसर के माध्यम से उच्च अवरित्ती वाली पराश्रव धवनियों का उप्योग करते हैं ये वैसे अव्यवों की सफाई के लिए भी उप्योग मिलाये जाता है जो समानिता पहुंस से दूर होते हैं। उधारण के लिए सरपीली नलियां, विशम आकार के अव्यव, एलेक्ट्रोनिक उपकरण आदी। पराश्रव धवनियों का उप्योग किसी धातू खंड में दरार, अथवा, दोश का पता लगाने में भी किया जा सकता है। यदि छोटा सा भी दोश होगा, तो पराश्रव धवनियां त्यारित रूप से उसका प्रावर्थन करेंगी। पराश्रव्य ध्वनी का उप्योग एको काडियोग्राफी के लिए भी किया जाता है इसमें पराश्रव्य तरंगों को हिर्दय के विभिन अव्यवों से परावर्तित कराया जाता है एवं इस प्रकार हिर्दय का प्रतिबिम्ब बन जाता है पराश्रवे धौनी का उप्योग मनुश्य के गुर्दे में बनने वाले छोटे पत्थरों के टुकड़े करने में भी किया जाता है, जो बाद में मोत्र के साथ शरीर के बाहर आ जाते हैं. सोनार सोनार वो यंद्र है, जो पराश्रवे तरंगों की साहता से पानी के भीतर की वस्तों का वेक, दिशा एवं दूरी मापता है. सोनार वस्तता साउंड निविगेशन एंड रेंजिंग का संक्षिप्त रूप है. सोनार में एक ट्रांस्मीटर एवं एक संसू चक होता है और यह किसी नाव अथ्वा जहाज में लगा रहता है. ट्रांस्मीटर पराश्रव्य तरंग उत्पन करता एवं प्रसारित करता है. यह तरंगें पानी में संचरण करती हैं और समुद्र तल में किसी वस्तू से टकराने के बाद परावर्तित होती हैं तो संसूचक को इसकी सूचना मिल जाती है. पराश्रव्य तरंगों को संसूचक विद्यत संकेतों में परिवर्तित कर देता है, जो उसकी उचित व्याख्या कर देता है. Eco-Ranging तक्नीक की साहिता से उस वक्त की दूरी का पता लगाया जा सकता है जिससे परावर्थन के बाद ध्वनी तरंगों ने संसूचक को संकेत दिया था मान लेते हैं कि पराश्रव्य ध्वनी तरंगों के संकेतों के संचरण एवं ग्रहन के बीच समय का अंत्राल T है एवं समुद्र सतह पर ध्वनी का वेग V है पराश्रव्य तरंगों द्वारा तै की गई कुल दूरी 2D है तो 2D बड़ाबर V बटे T होगा इसी को इको रेंजिंग तकनीक कहते हैं मानव के कान की संदचना कान मुख्य रूप से तीन भागों में विभगतो होता है बाहे, मध्धे एवं आंतरिक ध्वनी को पहचानने एवं समझने में कान के प्रतेक भाग की अपनी विशेज भुमिकाएं होती हैं कान के बाहरी भाग को पिन्ना, अर्थात, कन, पाली कहते हैं यह अपने आसपास के वातावरण से ध्वनी ग्रहन करता है एक अत्र ध्वनी कान पाली से गुजरते हुए श्रवन नालिका में जाती है श्रवन नालिका के अंतिमचोर पर एक पतली जिल्ली होती है, जिसे कान पटल अथवा कान की जिल्ली कहते हैं जब संपीडन अथवा विसरण कन पटल तक पहुंचती है तो यह जिल्ली अंदर एवं बाहर की तरफ गती शुरू कर देती है इस प्रकार कन पटल कंपन करने लगता है यह कंपन मध्धे कन की तीन हड्डियों घन, अहरन एवं वलियक द्वारा परिवर्दित हो दी है संचरित कर देता है आंतरिक कान के भीतर कंपन अथवा विवित दबाव करना वर्थ द्वारा विद्वत संकेतों में परिवर्दित हो जाता है यहां विद्वत संकेत स्रोता की श्रवन तंत्रिका के माध्यम से मस्तिश्क तक पहुंचते हैं एवं मस्तिश्क इसकी व्याख्या ध्वनी रूप में कर लेता है। क्या आप चानते हैं। हेंरिक रुडोल्फ हर्ट्स का जन्म 22 फरवरी सन 1857 को जर्मनी के हैंबर्ग में हुआ था। एवं बर्लिन विश्विद्याले में उन्होंने शिक्षा ग्रहन की। उन्होंने अपने प्रयोगों से जैसी मैक्सवेल के विद्यूत चुम्बकिये सिध्धान्त की पुष्टी की। उन्होंने ही रेडियो, टेलिफोन, टेलिग्राफ एवं यहां तक की टेलिवीजन जैसे उपकरणों के भविश्य में विकास की नीव रखी थी। उन्होंने प्रकाश वेद्यूत प्रभाव का भी अविश्कार किया था। जिसकी बात में अलबर्ट आइंस्टीन ने व्याख्या की। उन्ही के संबान में आवरिती की SIEKI का नाम हर्ड्स रखा गया। श्रवण यंद्र वैसे लोग जिनकी श्रवण शक्ती क्षीन हो गई हो उन्हें श्रवण यंद्र की आविशक्ता पड़ती है। यह इलेक्ट्रोनिक यंद्र है जो बैटरी से संचालित होता है। श्रवण यंद्र वस्तता माइक्रोफोन के माध्यम से ध्वानी ग्रहन करता है। माइक्रोफोन उन ध्वानी तरंगों को विद्यत संकीतों में परिवर्थित करता है। यह विद्यत तरंगें ध्वानी विस्तारक द्वारा परिवर्थित होती हैं। ध्वानी तरंगें प आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में तोहराएं। विभ्यन वस्तूओं में कमपन के कारण ध्वनी उत्पन्न होती है। ध्वनी अनुप्रस्त तरंगों के रूप में किसी माध्यम से गुजरती है। किसी माध्यम में ध्वनी, क्रमशा, संपीडन एवं विशरण के रूप में संचरण करती है। निर्वात में ध्वनी का संचरण नहीं होता। दो क्रमगत संपीडन अथवा विशरण के बीच की दूरी को तरंग दैट्ध यानी लिम्डा कहते हैं। किसी वस्तू के एक पूर्ण कमपन में तरंग द्वारा लिये गए समय को समयवधी यानि T कहा जाता है. एकाई समय में पूर्ण कमपनों की संख्या को आवरित्ती यानि V कहा जाता है. ध्वानी का वेग U आवरित्ती V एवं तरंग देर्थ लेमडा समिकरन द्वारा संबध है. ध्वानी की गती प्रात्मि गुरूप से संचरन माध्यम की प्रकृती एवं तापमान पर निर्भर करती है. ध्वानी परवर्तन के सिध्धांत से सपश्ट है कि ध्वानी के उत्पन होने एवं परवर्तित होने वाली दिशाएं सामान परवर्तन सतह के साथ समान कोणों का निर्मान करती हैं एवं तीनों एक ही सतह पर होती हैं. किसी ध््वनी विशेश की प्रतिध्वनी सुनने के लिए वास्तविक ध्वनी एवं उसकी परावर्तित ध्वनी के मध्धे कम से कम 0.1 का अंत्राल आवशक है किसी सभागार में ध्वनी के बार-बार परावर्तन के कारण गूज उत्पन्न होती है औसत मनुश्य की श्रवनक्षमता 20 Hz से 20 kHz तक होती है 20 Hz से कम अवरित्ति वाली ध्वनी तरंगों को अनूश्रव एवं 20,000 Hz से अधिक अवरित्ति वाली ध्वनी तरंगों को पराश्रवे तरंग कहते हैं पराश्रवे ध्वनियों का उप्योग उद्योगों एवं चिकिस्सा के क्षित्र में किया जाता है सोनार तकनीक का उप्योग समद्र की गहराई मापने एवं जल के भीतर चटानों, घाटियों, पंडुब्बी, हिमशेल, डूबे जहाजादी का पता लगाने में किया जाता है